हेलो एवरीवन, सभी भाई लोगों को एम एस का सैल्यूट। आज हम लोग अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ डेल्टा की पीएलसी या डब्ल्यूपीएलसी सॉफ्ट में यूज़ होने वाले इंस्ट्रक्शन के बारे में कि इस हमने कई बार पर्टिकुलरली अपने, हमने कई बड़े प्रोग्राम में देखा होगा कि कहीं ये C G condition condition jump instruction और कॉल और सब रूटीन इंस्ट्रक्शन यूज़ होती हैं। एक्चुअली मैं अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको कॉल और सब रूटीन इंस्ट्रक्शन और कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन का हम यूज़ कहाँ करते हैं और ये किस तरीके से काम करता है। जनरली हम कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन का हम यूज़ जहाँ करते हैं जहाँ पे हमें प्रोग्राम कुछ रंग हमें कुछ रंग को हमें इग्नोर करना होता है या फिर कुछ रंग हमें जंप करानी होती है। इस इस प्रोग्राम में अगर हम इस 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 प्रोग्राम को हम देखेंगे तो ये एक्चुअली डेल्टा की पीएलसी की मैनुअल है जो कि जिसमें इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। बाद में मैं आपको इसी इसी प्रोग्राम का ये मैंने इस एक बनाया हुआ है एप्लीके एक मैंने एग्जांपल प्रोग्राम बनाया हुआ है। मैं आपको दोनों कंडीशन जंप का, ये कंडीशन जंप का और कॉल सब रूटीन का एक आपको प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा। मैं एक्चुअली मैंने बनाया हुआ है, इसको मैं एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को आगे लास्ट तक देखें ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए कि ये इंस्ट्रक्शन हम यूज़ कहाँ करते हैं। जनरली अगर हम कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, ये हमारा कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन है। कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन हम वहाँ वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ हमें कुछ रंग बीच की छोड़नी होती है या फिर हमें रंग अपनी जंप करानी होती है। मेनली हम जब प्रोग्राम ऑटो मैनुअल में बनाते हैं <clears throat> तो हम ऑटो के वक्त हम जितनी मैनुअल की रंग्स हैं उनको हम जंप करा देते हैं जब उनका हमें यूज़ नहीं होता जहाँ पे। तो जो ये हमारे पास ये कंडीशन जंप की प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम कहता है क्या है कि जैसे ही एक्स जीरो ऑन होगा, एक्स जीरो ऑन हो होगा वैसे इंस्ट्रक्शन फॉलो होगी के C G P one condition jump को पॉइंट पी वन से हम जंप कराएंगे तो पी और इसका मतलब क्या होगा, जैसे एक्स जीरो ऑन होगी तो ऐसी ही हमारी जो बीच की रंग है एक्स वन वाली रंग है ये इग्नोर हो जाएगी और सीधे हमारा उसके बाद इसके इसके बाद सीधे हमारी जो रंग एग्जीक्यूट होनी शुरू होगी वो नीचे इस एक्स टू वाले रंग से पी वन एन वाले रंग से हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होगा और एक्स वन एक्स वन वाली एक्स वन वाली रंग इग्नोर हो जाएगी। जब ये कब तक इग्नोर होती रहेगी, जब तक हमारा एक्स जीरो इनपुट हेल्दी रहेगा, जब तक एक्स जीरो इनपुट अवेलेबल रहेगा। बट जब हमारा एक्स जीरो इनपुट नहीं होगा तो ये सारी कंप्लीट रंग एग्जीक्यूट होगी। ऐसा नहीं होगा कि पी वन एन रंग कंडीशन जंप वाले रंग को हम छोड़ देगा प्रोग्राम, ये पूरा ही पूरी रंग को एग्जीक्यूट करेगा। बट जैसी मेरी सी जी वन की कमांड एग्जीक्यूट होगी, सी जे कंडीशन जंप की कमांड एग्जीक्यूट होगी, वैसी कंडीशन जंप के बाद जितनी भी हमारी रंग होगी उन रंग को ये छोड़ देगा। ये हमारे कंडीशन जंप की बात हो गई है। बट इसके बिल्कुल सेम ऐसा ही कुछ होता है हमारे कॉल सब रूटीन कॉल और सब रूटीन सब रूटीन के प्रोग्राम में। इसका भी मैंने एग्जांपल बनाया हुआ है, इसका एग्जांपल हम लास्ट में बताएंगे। एक्चुअली हम बात करते हैं पहले कॉल सब रूटीन के के प्रोग्राम में क्या होता है। जैसे ही हमारी कॉल की कॉल की इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होती है जो रंग होता है F F E N D और सब रूटीन के बीच का जितनी जो रंग होती है उस रंग को ही प्रोग्राम पीएलसी एग्जीक्यूट करता है और फिर किसी और रंग को एग्जीक्यूट नहीं करता। जैसे हमारे कंडीशन जंप की CALL की इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होती है, वैसे ही बीच की रंग को छोड़ करके ये उसके FEND के आगे की जितनी रंग है उनको एग्जीक्यूट करता रहता है। बट जब तक हमारी CALL की इंस्ट्रक्शन नहीं आती तब तक ये हमारी FEND और FEND और सब रूटीन के बीच की इंस्ट्रक्शन को छोड़ देता है, रीड नहीं करता। हमारे कंडीशन जंप में क्या होता है कि पूरा जब तक हमारी सी जी कंडीशन जंप की इंस्ट्रक्शन नहीं आती तब तक हमारा पूरा रंग रीड होता रहता है। बट CALL के इंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि हमें जो हमारी सब रूटीन वाली इंस्ट्रक्शन है इसको छोड़ देता है, सब रूटीन के इंस्ट्रक्शन को छोड़ देता है पीएलसी पूरी। जब तक हमारी CALL की इंस्ट्रक्शन नहीं आएगी जब तक तब तक हमारा पूरा प्रोग्राम रीड होता रहेगा। बट जैसे ही हमारी CALL की इंस्ट्रक्शन आएगी वैसे ही सारी सारे प्रोग्राम को छोड़ के सिर्फ और सिर्फ ये FEND और सब रूटीन के बीच में, FEND और एस सब रूटीन के बीच में जितने ही जितने इंस्ट्रक्शन होगी उतने इंस्ट्रक्शन को रीड करेगा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग आते हैं कि एग्जांपल देख लेते हैं CALL इंस्ट्रक्शन का। ये मेरी CALL इंस्ट्रक्शन है। बेसिकली मैंने इसके अंदर हम एस ये जो एस जीरो है मेरा स्टेप रिले, इसको स्टेप रिले या ऑक्सिलरी स्टेप रिले कहते हैं। जैसे एम हमारी एम बिट हमारी ऑक्सिलरी रिले होती है, वैसे ही एस हमारा स्टेप रिले है। मैंने इस प्रोग्राम में क्या करा हुआ है, जैसे मेरी पीएलसी स्टॉप से रन मोड में आई वैसे ही मेरा सेट होगा S zero. S zero set होते ही ये ये मैंने नॉर्मली क्लोज कर रखा है इसको कॉन्टैक्ट को। मेरा क्या होगा कि कंडीशन जंप कराएगा पी वन को। कंडीशन जंप कराते ही पी वन मेरी कहाँ पे आ जाएगी कंडीशन, ये ये आ जाएगी इस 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 पॉइंट पे। जैसे ही कंडीशन जंप होगा तो मेरा ये पॉइंट आ जाएगा और मेरा टी टू जो ये मेरा टी टू टाइमर है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब एक बार हमने इसको इसको ऑनलाइन लेते हैं इस प्रोग्राम को। मैंने इसको सिमुलेटर पे ले रखा, कोई पीएलसी कनेक्ट नहीं है, सिमुलेटर पे है ठीक है, अब अब देखो अब यहाँ पे क्या हो रखा है कि मेरा कंडीशन जंप अभी बंद है, अभी कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन बंद है। ठीक है, कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन बंद है तो क्या हो रहा है कि आ, ये मैंने सबसे ऊपर देखते हैं, मैंने ये सेट सेट है, एस जीरो को सेट करा रखा है और एस जीरो बिट यहाँ ले करके मैं नॉर्मली मैंने और यहाँ पे नॉर्मली क्लोज कर रखी है L D M one thousand. L D M one thousand का सबको पता है कि एम वन थाउजेंड क्या होता है, जब भी पी एल सी रन मोड में होती है तब भी मेरा M M one thousand on होता है, हेल्दी होता है। तो इसलिए मैं एन सी में लगा रखा है यहाँ पे। और नीचे हम देखते हैं ये मेरे पूरा प्रोग्राम रीड हो रहा है, मेरा पूरा प्रोग्राम चल रहा है। ये मेरा टेन मिली सेकेंड का क्लॉक है, वन सेकेंड का क्लॉक है, फिर उसके ये मेरे ये दोनों क्लॉक मेरे चल रहे हैं नीचे। ठीक है, बीच में अगर हम देखते हैं पी वन जो मेरी कंडीशन जंप वाली है, पी वन वाला रंग है, ये है मेरा पी वन का रंग। ठीक है, मेरा ये भी रंग चल रहा है, बट मैंने यहाँ पे एक गलती कर रखी है, मैं इसको ये भी अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो ये भी मेरा टाइमर चल रहा होता है।
हम्म, आप ये देखेंगे ये भी मेरा टाइमर चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि ये भी मेरा टाइमर है, इसकी टाइमिंग भी लगातार चल रही है, मगर मेरा कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन अभी कंडीशन जैसे condition condition jump instruction execute नहीं हो रहा। जैसे मैं L D L D M M one thousand को नॉर्मली ओपन लगाऊंगा तो मेरा ये ये होगा, ये कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट, और मेरी सी जी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो गई है। और सी जी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होने के बाद से ही जितनी जितनी मेरी जितना रंग मेरे C G P one call condition jump instruction और पी वन इस पी वन इंस्ट्रक्शन के बीच में, इस इन दोनों के बीच, यहाँ इन दोनों के बीच में जितनी रंग है उस उस सारी रंगों रंग ने मेरा काम करना छोड़ दिया, इन इन रंग ने मेरा काम करना बंद कर दिया, इतनी रंग ने। और इसके बाद की इस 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 इंस्ट्रक्शन के बाद की रंग हम लोग वो सारे मेरे नॉर्मली वर्क कर रही है जैसे काम कर रही थी पहले। तो इसका मतलब क्या, हम इस, इस सेम प्रोग्राम को हम ऑटो मैनुअल में यूज़ कर सकते हैं। हम कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन से पहले की सारी मैनुअल की ऑटो मैनुअल कर सकते हैं, उसके बाद सारा ऑटो कर सकते हैं, ऑटो का प्रोग्राम कर सकते हैं, ताकि हम हमें कल कम से कम बिट या फिर कम से कम रंग में हमारा प्रोग्राम पूरा हो जाए। ये तो हमारा प्रोग्राम हो गया सी जे कंडीशन जंप का। आई होप ये सी जे इंस्ट्रक्शन का कम प्रोग्राम आपको एग्जांपल के साथ समझ में आया होगा। रेस्ट हम लोग फिर बात कर लेते हैं कॉल इंस्ट्रक्शन की, कॉल कॉल इंस्ट्रक्शन और कंडीशन जंप इंस्ट्रक्शन की, ठीक है। इस ये ये मेरा कॉल इंस्ट्रक्शन का है, कॉल कॉल इंस्ट्रक्शन का है। और नीचे मैंने ये जो है FEND FEND के FEND के बाद जैसे मेरा कॉल इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा वैसे ही मेरी दो, ये जो कॉल के FEND के बाद जो मेरी दो रंग है ये दोनों रंग एग्जीक्यूट होगी और, और उसके बाद कोई और सी रंग एग्जीक्यूट नहीं होगी, ठीक है। और जब तक मेरा वो इंस्ट्रक्शन नहीं आता तब तक मेरा ये FEND और FEND और सब रूटीन के बीच की जितनी कमांड है, जितनी रंग है, ये मेरी एग्जीक्यूट नहीं होगी, नहीं ये चलेगी नहीं, ठीक है। चलो मैं इसको एक बार ऑनलाइन लेके दिखाता हूँ आपको। ठीक, ये मेरा प्रोग्राम ऑनलाइन आ गया है। अभी मेरा के टाइमर के, अभी मैंने टाइमर से कॉल कॉल जंप करा रखी है तो टाइमर मेरा चल रहा है। तब तक मेरा मेरा बीच की सारी रंग चल रही हैं, बीच की सारी रंग चल रही हैं। और मेरा क्या हो रहा है कि अभी तक मेरा ये ये इंस्ट्रक्शन इंडिकेट नहीं हो रहा, बाकी सब, बाकी सारी चीज़ें चल रही हैं और ये वाली बट मेरी लाइन चल नहीं रही। जैसे ही मेरे के टाइमर कंप्लीट हो गया, आप यहाँ देखेंगे मेरा टाइमर मेरा टाइमर कंप्लीट हो, एक सेकंड, अब देखते हैं जैसे ही मेरा टाइमर कंप्लीट होता है, एक बार इसको चलने दें पूरा, के टू हंड्रेड हो चुका है। ये टाइमर के ऊपर ध्यान दें, जैसे मेरा टी जीरो ऑन होगा, हाँ अब जैसे मेरा टी जीरो ऑन हुआ, बाकी सारी रंग भी चल रही है, ऐसा नहीं बंद हुआ है, बट उसके एग्ज़ाम बाद मेरे इसको ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होती है। बीच की रंग को छोड़ करके बी, बीच की जितनी ये बीच की जितनी ये रंग है इनको क्या करता है, इनको छो इग्नोर करता है। उसके बाद दूर तुरंत पी टू के इस पी टू के बाद जितनी इस लाइन को इसको रीड करता है, इसके बाद एंड तक जैसे एंड तक प्रोग्राम पहुंचता है फिर से ऊपर से वापस रीड करना स्टार्ट हो जाता है। Thank you, that's all. इस वीडियो में इतना ही। uh, और और कुछ अगर आपको कुछ इस वीडियो के रिलेटेड डाउट है तो हम लोग कमेंट में बात कर लेंगे। और हम मेरे वीडियो के मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि मैंने कई सारे P L C, H M I और इंडस्ट्री में हो इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में आने वाली प्रॉब्लम्स के ऊपर मैंने वीडियोस बना रखी हैं, आप देख सकते हैं। और किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके आप मेरा नंबर व्हाट्सएप नंबर भी ले सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं अपनी प्रॉब्लम, जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम के regarding. Thank you, that's all for the video. अगर वीडियो अब तक देख रहे हो तो भाई लाइक चाहिए मुझे, लाइक तो बनता है मेरा। अब तक अगर आप देख रहे हो वीडियो तो उसका मतलब वीडियो सही समझ में आ रही है और ये काम की वीडियो है आपकी, तो मुझे लाइक चाहिए इस वीडियो के ऊपर। अगर हाँ, अगर अगर इसके अंदर आप मेरे को हंड्रेड लाइक्स दिला देते हो इस वीडियो के ऊपर, हंड्रेड सिर्फ हंड्रेड लाइक्स, तो मैं आपको और जा और इसके अंदर का इस, और इंटरप्शन कमांड लेकर के आऊँगा, जो इंटरप्शन कमांड बैक कटिंग या फिर बहुत फास्ट मशीन में यूज़ होने वाली होती है। Thank you.